Hello everyone, welcome back to my channel Smartiee zone. So guys, आज हम बात करने वाले हैं JPSC 2021 के बारे में, इसकी प्रीलिम्स एग्जाम डेट के बारे में बात करेंगे और बात करेंगे इसकी एडमिट कार्ड के बारे में कि कब से आप अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर पाओगे और कितना नंबर लाने पर आपका सिलेक्शन प्रीलिम्स में कंफर्म हो जाएगा। 400 का टोटल आपका एग्जाम है, 400 में कितना लाना है इसके बारे में यहाँ पर डिस्कस करेंगे। और सबसे ज़्यादा पूछे जाने वाला क्वेश्चन कि सर प्रैक्टिस सेट कौन सा यूज़ करें, कौन सा प्रैक्टिस सेट से हमें यहाँ पर सक्सेस मिलेगा, तो उसके बारे में यहाँ पर इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो इस वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पर अगर पहली बार आया तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लेना। तो सबसे पहले यहाँ पर प्रैक्टिस सेट देख लो कौन सा आपको लेना है। बहुत ही अच्छी प्रैक्टिस सेट है, पेपर वन एंड पेपर टू के लिए जनरल स्टडी की है। देखो यहाँ पर क्या है, यहाँ पर आपको पंद्रह सॉल्व पेपर मिलेगा, ठीक है, प्रैक्टिस सेट, जिसमें कि आपका छः प्रीवियस ईयर का सॉल्व पेपर पे बेस्ड है। तो यहाँ पर आपको क्या मिलेगा, यहाँ पर कंप्लीट आपको सोल्यूशन मिल जाएगा और प्रैक्टिस सेट है, इसको ज्वाइन करोगे डेफिनेटली आपका जो जनरल स्टडी के जो पार्ट है वो यहाँ पर कवर हो जाने वाला है। अभी हम देखिए तो हमारे पास टाइम कितना कम बचा हुआ है। अभी हम देखें तो मई में आपका इसका एग्ज़ाम होने वाला है, दो मई का इसका एग्ज़ाम कंडक्ट होगा और आपका अभी यहाँ पर मार्च चल रहा है, तो ज़्यादा टाइम हमारे पास नहीं है। इस प्रैक्टिस सेट को यूज़ करना अभी से स्टार्ट करो। और क्या करना है आप, तो गाइस थोड़ा सा यहाँ पर गैप करके ज्वाइन करो। अगर प्रैक्टिस सेट आप ज्वाइन कर रहे हो तो दो दिन में एक प्रैक्टिस सेट ज्वाइन करो। ऐसे क्यों मैं बोल रहा हूँ, क्योंकि आपको यहाँ पे एनालाइज करना है खुद को कि आपका कौन सा पार्ट वीक है, फिर उस पर वर्क करोगे यहाँ पर वो बेटर यहाँ पर आएगा, ठीक है। तो खुद को एनालाइज करके यहाँ पर प्रैक्टिस सेट ज्वाइन करो। और ये प्रैक्टिस सेट आपके यहाँ पर बिल्कुल एग्जाम पैटर्न पे बेस्ड है, इसको आप ले सकते हो। नीचे मैं लिंक इसका दे रहा हूँ, उस पर क्लिक करके आप इस प्रैक्टिस सेट को ले सकते हो। थोड़ा सा मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ क्या क्या क्वेश्चन इसमें रहते हैं। ये आपकी प्रैक्टिस सेट है, आप देख सकते हो। इसके लेने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, नीचे लिंक दिया गया है उस पर क्लिक करो और जाके इसको ले लो, ठीक है। तो ये आपकी प्रैक्टिस सेट है, देख सकते हो। अंदर यहाँ पर जो क्वेश्चन का टाइप है कुछ इस तरह से आपका यहाँ पर रहने वाला है। अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पर एग्जाम डेट के बारे में कि आपकी एग्ज़ाम कब तक आएगी। सो ये इंपॉर्टेंट डेट है यहाँ पर जो आपको जानना है। देखो आपका जो एग्ज़ाम है वो यहाँ पर कब शेड्यूल्ड है, शेड्यूल्ड है आपका दो मई को, ठीक है, दो मई को ये शेड्यूल्ड है। और आपका लास्ट डेट देख सकते हो सोलह मार्च तक है इस फॉर्म का भरने का, ठीक है। लास्ट डेट यहाँ पर दिया गया पेमेंट का, तो सोलह मार्च तक ये फॉर्म फिलअप खत्म हो जाएगा। दो मई का आपका यहाँ पर एग्ज़ाम कंडक्ट कराया जाएगा। अब आपका एडमिट कार्ड कब डाउनलोड होगा, तो आप देख सकते हो यहाँ पर एडमिट कार्ड आपका पंद्रह दिन पहले, इसका एग्ज़ाम से पहले आपका यहाँ पर पंद्रह दिन पहले आपका एग्ज़ाम से एडमिट कार्ड आ जाएगा ऑफिशियल वेबसाइट पे, यानी कि आपका एडमिट कार्ड अप्रैल में कंफर्म आ जाएगा। 20 अप्रैल तक आपका एडमिट कार्ड रिलीज़ हो जाएगा, आप वहाँ पर डाउनलोड कर लोगे, आपको एग्ज़ाम सेंटर पता चल जाएगा, आपका यहाँ पर एग्ज़ाम डेट मेंशन है और आपको यहाँ पर अपना शिफ्ट पता चल जाएगा कौन से शिफ्ट में आपका एग्ज़ाम यहाँ पर देने वाला है, ठीक है। आगे आप देखो यहाँ पर तो आपका यहाँ पर मेन एग्जामिनेशन की बात करें तो सितंबर में होगा, ठीक है। तो टाइम मिलेगा आपको, अच्छा खासा टाइम मिलेगा। सितंबर में आपका यहाँ पर मेन एग्ज़ाम होगा, फोर्थ वीक में यहाँ पर शेड्यूल्ड है। तो एग्ज़ाम डेट के रिगार्डिंग कुछ ये इन्फॉर्मेशन है कि इस डेट पे आपका एग्ज़ाम होगा और पंद्रह दिन पहले आपका एडमिट कार्ड आ जाएगा।
आगे हम बात करें कि आपकी कट ऑफ क्या रहेगी, बहुत सारे लोगों का क्वेश्चन है। देखो प्रीवियस ईयर में 203 कट ऑफ आपके यहाँ पर यूआर की गई है। अगर हम प्रीलिम्स एग्जाम की बात करें तो ये जो कट ऑफ है वो 400 में है, तो ये प्रीवियस ईयर की कट ऑफ है। इस साल की बात करें तो इस साल जो है आपकी कट ऑफ 210 के आसपास आप मान के चल सकते हो। हर साल आपका कंपटीशन बढ़ता है, इससे ज़्यादा आपको टारगेट लेकर चलना है क्योंकि अब बहुत कुछ यहाँ पर चेंज हो चुका है, ठीक है। कंटेंट आप इजीली आपको मिल जाएगा कहीं पर भी, तो बहुत कुछ यहाँ पर चेंज हो चुका है और स्टडी बहुत अच्छे तरीके से कराया जाता है यूट्यूब पर भी, तो आप यूट्यूब से भी पढ़ सकते हो। पहले उतना सोर्सेज नहीं था जिसकी वजह से यहाँ पर बहुत कम कैंडिडेट ऐसे होते थे जो अच्छे से यहाँ पर तैयारी कर पाते थे गाइज। तो 210 प्लस आपको यहाँ पर टारगेट लेकर चलना है कि इतना नंबर आपको लाना ही लाना है प्रीलिम्स एग्जाम को क्वालिफाई करने के लिए। ये यूआर की मैं कट ऑफ बता रहा हूँ, तो एक सेफ स्कोर हो गया। बाकी जो आपका यहाँ पर एग्ज़ाम होगा उसके बेसिस पे आपका कट ऑफ यहाँ पर और यहाँ पर वेरी करेगा। जैसे मान लो कि अगर एग्ज़ाम हार्ड लेवल का हुआ तो मेरिट यहाँ पर डेफिनेटली कम जाएगा, अगर ईजी हुआ तो बढ़ेगा, ठीक है। तो आगे जैसे ही आपका एग्ज़ाम होगा उसके अकॉर्डिंग हम लोग बात करेंगे कि आगे कट ऑफ क्या जा सकती है। फिलहाल के लिए आपके लिए जो सेफ स्कोर है वो मैंने बता दिया है। आप तैयारी अपनी शुरू करो और टाइम आपके पास बहुत कम बचा है प्रीलिम्स एग्जाम में, तो प्रैक्टिस सेट ज्वाइन करो। जितना प्रैक्टिस सेट ज्वाइन करो उतना आपको यहाँ पर फ़ायदा मिलेगा, ठीक है। तो मिलते हैं गाइस अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care guys.